Hey you guys, welcome back to my another video on medicine. तो आज हम बात करेंगे STEMETIL MD tablet के ऊपर। तो STEMETIL MD एक ब्रांड नेम है, इसके अंदर जो ड्रग होता है वो है prochlorperazine maleate, जो कि एक्चुअल में ड्रग होता है और थेरेप्यूटिक इफ़ेक्ट अपना शो करता है। ये डोपामिन एंटागोनिस्ट होता है, यानी कि ये सीएनएस के अंदर डोपामिन के एक्शन को ब्लॉक कर देता है। अगर इसके यूज़ की बात करें तो इसे बहुत सारे कंडीशन में यूज़ किया जाता है। मेनली इसका जो यूज़ किया जाता है डॉक्टर द्वारा जब हमें चक्कर आता है, तो चक्कर आने का बहुत सारा कंडीशन होता है, तो जिस भी रीज़न से हमें चक्कर आता है तो उस टाइम इसको दिया जाता है। एंड वोमिटिंग फील होता है, नोजिया फील होती है, या फिर हमें माइग्रेन जो होता है, तो इन सारे कंडीशन में इस टैबलेट को यूज़ किया जाता है। एंड ये एक प्रिस्क्राइब ड्रग है, विदाउट आप प्रिस्क्रिप्शन इस दवाई को बिल्कुल नहीं ले सकते हैं। अगर आपको शॉर्ट टर्म एंजाइटी भी फील हो रही है तो कभी-कभी डॉक्टर उस टाइम भी इस दवाई को देते हैं। एंड आप लोगों ने एक डिजीज़ के बारे में सुना होगा, मीनियर्स डिजीज़, जो कि ईयर का डिजीज़ होता है। तो इसके अंदर कानों में बहुत ज़्यादा आवाज़ें आती हैं हमें, आवाज़ें इन द सेंस लाइक कि घंटी बजना, तो इसकी वजह से चक्कर भी आता है, वोमिटिंग भी आता है, तो नोजिया भी फील होती है। तो ये ईयर का एक डिजीज़ होता है, तो उसको भी ट्रीट करने के लिए इस दवाई का यूज़ किया जाता है, क्योंकि मेनली इसको चक्कर में तो यूज़ करते ही करते हैं। तो जो भी कंडीशन चक्कर की वजह से हो रहा है, तो जो भी डिजीज़ है जिसमें चक्कर आ रहा है, तो उस टाइम इस दवाई को यूज़ करते हैं। तो मीनियर्स डिजीज़ में भी इसका यूज़ किया जाता है। एंड जब किसी पेशेंट का कीमोथेरेपी या फिर रेडियोथेरेपी किया जाता है तो उस पेशेंट को वोमिटिंग या फिर नोजिया फील हो सकता है, तो उसको प्रिवेंट करने के लिए भी इस दवाई को यूज़ किया जाता है। और इस दवाई को सिजोफ्रेनिया में भी कभी-कभी यूज़ किया जाता है। सिजोफ्रेनिया एक मेंटल डिसऑर्डर होता है जिसमें कि किसी भी पेशेंट के सोचने की क्षमता कम हो जाती है या फिर उसको बहुत ज़्यादा भ्रम होने लगता है, तो उसको भी कभी-कभी ट्रीट करने के लिए ये दवाई दी जाती है। या फिर साइकोसिस जो प्रॉब्लम होती है उसको भी ट्रीट करने के लिए दिया जाता है। prochlorperazine maleate अपने जेनरिक नाम से भी मार्केट में अवेलेबल होता है एंड ये डिफरेंट डिफरेंट ब्रांड के नाम से भी मिलता है, जैसे कि Stemetil MD, Stemetil five M G, प्रोजाई M D, वोमेटिल, तो डिफरेंट डिफरेंट ब्रांड के नाम से अवेलेबल होता है। वो एरिया के according different different brand available होता है। अब हम लोग इस दवाई के कुछ साइड इफ़ेक्ट भी देख लेते हैं, जो कि पेशेंट टू पेशेंट वेरी करता है, किसी में देखने को मिल भी सकता है एंड किसी में नहीं भी मिल सकता है। तो इसकी वजह से ड्रॉजीनेस भी आ सकती है, इसकी वजह से आपको वीकनेस भी लग सकता है एंड इसकी वजह से किसी किसी में बॉडी में डब्ल्यूबीसी की कमी भी हो जाती है। इसकी वजह से कॉन्स्टिपेशन की भी प्रॉब्लम हो सकती है एंड किसी किसी में स्किन रैशेस भी देखने को मिलता है एंड एक ड्राई माउथ भी हो सकता है इसकी वजह से। तो सारे में ऐसा नहीं है कि इसका साइड इफ़ेक्ट दिखता है हर पेशेंट में, किसी किसी में दिखता है एंड किसी किसी में नहीं दिखता है। तो ये थे इसके कुछ साइड इफ़ेक्ट। तो अगर आपको इसमें से कोई भी साइड इफ़ेक्ट देखने को मिलता है तो आप अपने डॉक्टर से कंसल्ट कर सकते हैं, क्योंकि अगर ज़्यादा साइड इफ़ेक्ट होता है तो इसकी वजह से प्रॉब्लम भी आ सकती है।
तो ये थे prochlorperazine tablet के बारे में इंफॉर्मेशन। तो यार अगर आपको वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूले एंड वीडियो को भी लाइक करते हुए जाओ। एंड जिसको भी अगर ऐसी कुछ समस्या आ रही है, चक्कर वगैरह आ रहे हैं, तो आप उसके साथ ये इन्फॉर्मेशन शेयर कर सकते हो। एंड हाँ, दवाई को लेने से पहले एक बार ध्यान में रखना है कि आप विदाउट प्रिस्क्रिप्शन किसी भी दवाई को बिल्कुल भी ना लें, बिल्कुल भी मतलब बिल्कुल भी ना, क्योंकि मेरा पर्पस है कि आपको बस नॉलेज होना चाहिए दवाई के बारे में, क्योंकि आपको कौन सी समस्या है कोई नहीं जानता, वो सिर्फ डॉक्टर जान सकते हैं। तो आप बिल्कुल भी विदाउट प्रिस्क्रिप्शन दवाई कोई भी ना ले।